विदान सबा चुनाओं में मिली करारी हार के बाद कॉंग्रेस विधायक दल की पहली बैठक गुधवार को हुई इस बैठक में पूर्व मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने यह प्रस्ताव रखा कि कॉंग्रेस विधायक दल के नए नेता का फैसला हाई कमांग करे उनके इस प्रस्ताव का डॉक्टर चरण दास महंत्य ने भी समर्थन किया विधायक दल की बैठक खत्म होने के बाद प्रदेश प्रभारी दिल्ली के लिए लोट गई है विधायक दल की बैठक को लेकर चुनाओं परेवेच्छक अजय माकन और प्रदेश प्रभारी कुमारी शेलजा ने कहा कि विधायक दल के नेता को लेकर भुपेश भगेल ने प्रस्ताव रखा था डॉक्टर चरण दास महंत ने अनुमोधन किया वहीं कॉग्रेश प्रदेश अध्यक्त एवं सांसर दीपक बैज ने बैठक को लेकर जानकारी कुछ इस प्रकार से दी है विधायकों ने जो अभी चुन कर आई हैं उन्होंने सर्वसरमती से एक प्रस्ताव पारित किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि हम अधिकृत करेंगे अपने राश्ट्री अध्यक्ष को कि वो CLP लीडर्शिप का मामले का फैसला करेंगे उसके बाद हमने एक एक करके सभी विधायकों से बात की और जो भी उनकी बाते हैं रिपोर्ट हम अपने राश्ट्री अध्यक्ष्टी को सौंख तेंगे माकन जी और मैं जल्द हो जाएगा जल्द हो जाएगा जल्द हो जाएगा आज कॉंग्रिस के लव वाचित सभी विधायक बें यहां पे इकठी होगे और सब लोगों ने सर्व सम्मत्री से एक लाइन प्रस्ताफ किया कि विधायक दल के इता को चुनने का सारा अधिकार कॉंग्रिस अध्यक्ष श्री मधिकार्जुन खरगी जी को दिया उसके पश्चात हम दोनों ने हर विधायक से एकिक करके अलग से बात की उनके विचार जाने और पूरी रिपोर्ट हम लोग आइक मांड को आज जबी जाएंगे और पूरी रिपोर्ट इसकी देरें लगबग जितने वादा किये हैं वो पूरे वादे पूरा होना चाहिए यह के मिनेट में निड़े ले तो अच्छी बात है छति पानियर जे माखन जी हमारे चति गड़ इंचार्ज कुमारी सहलजा जी और तमाम हमारी वरिष नेता और हमारे जो नवनीर वाचित विधायक के साथ हमारा विधायक दल का बैठक हुआ और एक लाइन में सभी लोगों ने प्रस्ताव पास किये कि छति गड़ विधायक दल का नेता कोन होगा इसके लिए आला का मन को प्रस्तावित कर दिया गया है एक नाम पर सहमति ताकि आला का मन इनका नेड़े ले ले अब देखिए तो अभी तो कुछ भी कहना संभग नह नहीं है हमारे पास दोनों चेहरे हैं युवा चेहरे भी है और अनुबही चेहरे भी हैं दोनों चेहरे हैं जिनको भी मौका दे दे यह तो आला का मन को देना है